हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 का Unit-6 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स हैं बनते हैं, क्वेश्चंस क्या बन सकते हैं, क्वेश्चंस के पैटर्न क्या हो सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल है आप सभी Students के लिए। इसका रीज़न ये है कि आपका एग्जाम का डेट अनाउंस हो चुका है, टाइम कम है syllabus को पूरा करने के लिए। तो अगर आप कम टाइम में अपना syllabus पूरा करना चाहते हो तो अगर इस तरीके से हम सेलेक्टिव स्टडी करें, इस तरीके से अगर हम पढ़ें तो अच्छे नंबर हम ला सकते हैं। तो Unit-6 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो प्रारंभिक आधुनिक नगर के बारे में। अभी हमने बात किया प्राचीन नगरों के बारे में, बात किया कि किस तरह के प्राचीन नगर थे, किस तरह का मध्यकालीन की नगरीय व्यवस्था थी, उसके बारे में हमने बात किया। अब आधुनिक नगर, मॉडर्न सिटीज़ किस तरह से बने, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो Unit-6 के अंदर में जो पहला चैप्टर आता है, चैप्टर नंबर 28, जहाँ पे हम बात करते हैं पूंजीवाद, उपनिवेशवाद और प्रारंभिक आधुनिक भारत में नगर। अब देखो, भारत के अंदर में पूंजीवाद आ चुका था, कैपिटलिज्म आ चुका था, उपनिवेशवाद भारत के अंदर में आ चुका था, मतलब हम अंग्रेजों के गुलाम बन चुके थे, ईस्ट इंडिया कंपनी के हम गुलाम बन चुके थे। तो अब इसके बाद भारत का नगरीय स्वरूप के अंदर में क्या परिवर्तन आया। इससे पहले का नगरीय स्वरूप अलग था, ठीक है। इससे पहले का जो नगरीय स्वरूप था भारत के लोग अपने हिसाब से बनाते थे, पर अब यहाँ पे दूसरी संस्कृति का भी मेल मिलाप देखने के लिए मिलेगा। आप जैसे राष्ट्रपति भवन जाते हो तो क्या वो भारतीय स्वरूप से पूरा बना हुआ है? नहीं, वहाँ पे आपको 90-98% जो चांसेस दिखेंगे, देख, मिले, देखने के लिए मिलेंगे, वो ब्रिटिश की कलाकृतियों से सेम है, मतलब उनके स्ट्रक्चर पे ही बेसिस पे बनाया गया है। सुप्रीम कोर्ट जाते हो, राष्ट्रपति भवन जाते हो, ठीक है, संसद भवन जाते हो, तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी कि ऑलमोस्ट चीज़ें सेम मिलेंगी, कल्चर सेम मिलेगा, चीज़ें सेम मिलेंगी जो ब्रिटेन के अंदर में भी है और इंडिया के अंदर में भी है। तो वहाँ पे कहीं ना कहीं झलक देखने के लिए मिलती है। तो किस प्रकार का है वो बताओगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन रहता है जो इंपॉर्टेंट है आपका। क्वेश्चन ये रहता है कि पश्चिम भारत में पूंजीवाद किस प्रकार से, ठीक है, पश्चिम भारत में मतलब किस प्रकार से रहा पूंजीवाद, वो बताना होता है। यहाँ पे उसका क्वेश्चन बनकर आ जाता है पश्चिम भारत में उपनिवेशवाद का, ठीक है। तो यहाँ पे उपनिवेशवाद किस तरह से था या फिर पश्चिम भारत के अंदर में पूंजीवाद का स्वरूप किस प्रकार का था, वो यहाँ पे एक क्वेश्चन बनकर आता है। और उसके कारण से किस प्रकार से भारत का नगर व्यवस्था रहा, मॉडर्न सिटीज किस प्रकार से बना, वो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। मतलब उपनिवेशवाद के इंपैक्ट को हम दिखाएंगे भारत के नगरों के ऊपर में, और पूंजीवाद के इंपैक्ट को दिखाएंगे भारत के नगरों के ऊपर में, ठीक है। सिंपल सा ये रहेगा। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं तो अगला चैप्टर हमारा है 29, जहां पे हम बात करेंगे नगरों का पतन। अब धीरे धीरे क्या हुआ, नगरों का पतन होना शुरू हो गया, क्योंकि टाइम पीरियड क्या आ गया, 16वीं से 18वीं शताब्दी का टाइम पीरियड चल रहा था। तो इस टाइम पीरियड पे नगरों का पतन क्यों हुआ? नगरों के पतन में देखोगे तो सबसे बड़ा नगर के तौर पर हम यहाँ पे बात करते हैं सूरत की, ठीक है, कि सूरत का पतन किस प्रकार से हुआ, ठीक है, सूरत का पतन कैसे हुआ, ठीक है, सूरत के पतन में विकास किस प्रकार से, कि मतलब सूरत का विकास कैसे हुआ, पहले हम बात करेंगे विकास का, फिर पतन का, ठीक है, उसके नगरीय समाज का, ठीक है, इनके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे बड़ा जो क्वेश्चन यहाँ पे बनता है सूरत का पतन का। तो सूरत के पतन की देखोगे तो यहाँ पे बात करने पे ये पता चलता है हमें कि सूरत पे अधिपत्य अलग अलग लोगों का हुआ, ठीक है। मराठाओं ने भी आक्रमण किया सूरत के ऊपर में, अंग्रेजों का भी कब्जा था, मुसलमानों का भी कब्जा था, जो मुगल सब आए थे इनका भी कब्जा था, ठीक है, बाहरी कई सारे लोगों का कब्जा था। रीज़न ये था कि यहाँ पे व्यापारिक केंद्र के तौर पर सूरत स्थापित हुआ और आज के समय में भी इक्कीसवीं शताब्दी में हम रह रहे हैं, यहाँ पे भी आज के समय में हम ये जानते हैं कि सूरत एक व्यापारिक केंद्र है, ठीक है, कपड़ा उद्योग व्यापारिक केंद्र के तौर पर सूरत को जाना जाता है। तो किस प्रकार से सूरत का पतन हुआ ये आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। यहाँ पे तीन चार शहरों के नाम और रहते हैं, कोचीन का रहता है, गोवा का रहता है, हुगली का रहता है, इनका भी स्वरूप सेम ही रहा, ठीक है। तो इनके बारे में भी आप थोड़ा सा स्टडी करके चलोगे, पर मेनली जो क्वेश्चन बनकर आता है वो सूरत से बनकर आता है, तो सूरत वाले क्वेश्चन पे विशेष फोकस करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अगला हम चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थर्टी, जहाँ पे हम बात करते हैं अठारहवीं सदी में नम, नगर वन, ठीक है। अठारहवीं सदी के अंदर में जो सिटीज़ थे वो किस प्रकार की थी, तो यहाँ पे दो पार्ट के अंदर में इसको पढ़ेंगे, नगर टू नगर वन, ठीक है। तो नगर वन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम बात करेंगे पटना के बारे में। कुछ खास क्वेश्चन नहीं रहते हैं, पर यहाँ पे बनता है पटना के बारे में क्वेश्चन आ जाएगा आपका, अहमदाबाद के बारे में क्वेश्चन आ जाएगा और बंगलोर के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है, नगर वन के अंदर में। वहीं पर अगर आप इकतीसवें चैप्टर के अंदर में बात करो तो नगर टू के अंदर में आ जाएगा आपका मुर्शिदाबाद हो गया, हैदराबाद हो गया, पूना हो गया, लाहौर हो गया, ठीक है। तो ये सारे यहाँ पे सिटीज़ आ जाएंगे, मुर्शिदाबाद, हैदराबाद, पूना, लाहौर, ठीक है, ये आ जाएगा नगर टू के अंदर में, ठीक है। यहाँ पे अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थर्टी टू। ये दोनों जो चैप्टर्स हैं ये तीस और इकतीस, इसके अंदर में कुछ खास क्वेश्चन नहीं रहते हैं, पर चैप्टर नंबर बत्तीस की बात करोगे तो चैप्टर नंबर बत्तीस के अंदर में रहता है कि लखनऊ का विकास किस प्रकार से हुआ। आज के समय में हम लखनऊ को देखते हैं, लखनऊ को माना जाता है नवाबों की नगरी है, ठीक है, सारे नवाब यहाँ पे आए बैठे, ठीक है, यहाँ पे नवाबों ने राज किया। तो किस प्रकार से लखनऊ का विकास हुआ, किस प्रकार से लखनऊ का नगरीकरण व्यवस्था था, किस प्रकार से लखनऊ का स्वरूप था, उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन रहता है, तो उसको स्टडी करोगे तो आपको समझ में आएगा और अच्छे से क्वेश्चन कर सकते हो। कुछ खास इस तो यूनिट के अंदर में बात करें कि यूनिट के अंदर में खास क्या, तो यहाँ पे पहला जो चैप्टर था वो इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा कि पूंजीवाद उपनिवेशवाद के कारण से भारत के अंदर में क्या प्रभाव पड़ा नगरीकरण के ऊपर में, क्योंकि अंग्रेजों का टाइम पीरियड शुरू हो चुका था, यहाँ पे उनका इंपैक्ट दिख रहा था नगरीकरण के ऊपर में, नगरीय सभ्यताओं के अंदर में, तो किस तरह से रहा वो यहाँ पे आप डिफाइन करोगे। दूसरा जो यहाँ पे क्वेश्चन रहता है कि सोलहवीं शताब्दी और अठारहवीं शताब्दी के अंदर में सूरत का स्वरूप किस प्रकार से रहा वो बताना होता है, ठीक है। सूरत के स्वरूप के बाद में बाकी जो चैप्टर्स हैं वो कुछ खास नहीं है, बस ऐसे ही हैं, बट थोड़ा सा आपको रफली पढ़कर चलना है, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों। तो ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है और आपको अगर कोई भी हेल्प चाहिए, कुछ अगर समझ में नहीं आ रहा है, कहीं पे कुछ कंफ्यूजन है, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इवन दो डिस्क्रिप्शन के अंदर में सभी Social Media platform के लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ से भी आप डायरेक्टली ज्वाइन करके पूछ सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, MA History में अच्छे नंबर लाना चाहते हो, आगे की अगर आपने सोच रखा है कि आगे आपको स्टडी करना है, ठीक है, तो MA History के ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट की वीडियोस डली हुई हैं, ठीक है। एम एच आई जीरो वन से लेके एम एच आई जीरो टेन तक का, पार्ट वन का भी है, पार्ट टू का भी, सभी का वीडियो डला हुआ है, जिसके अंदर में आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर का वीडियोस देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देखिए, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो देखिए, जिससे आपका सिलेबस ऑलमोस्ट जल्दी क्लियर होगा, अच्छे से समझ पाओगे, अच्छे से आप नंबर ला सकते हो, ठीक है। उसके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर में सभी प्लेलिस्ट की लिंक दिए हुए हैं, वहाँ से आप डायरेक्टली जाइए देखिए। और friends, all the best, bye bye, take care, all the best.